Hazaribagh के केरेडारी थाना क्षेत्र अंतर्गत प्रतिबंधित नक्सली संगठन लल्लन जेपीसी के नाम से कार्यरत कोल कंपनी में फायरिंग करते हुए दहशत फैलाने की कोशिश की गई थी। तदोपरांत पुलिस अधीक्षक Hazaribagh के द्वारा एक टीम का गठन कर लगातार छापेमारी एवं निगरानी किया जा रहा था। इसी क्रम में पुलिस अधीक्षक को गुप्त सूचना मिली थी कि केरेडारी थाना क्षेत्र अंतर्गत मनातू और लाजीदाग क्षेत्र में प्रतिबंधित नक्सली संगठन जेपीसी के कमांडर व सदस्य किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के उद्देश्य से एकत्रित हुए हैं। पुलिस द्वारा कार्रवाई करते हुए सीआरपीएफ की बटालियन पुलिस की संयुक्त टीम का गठन करते हुए योजनाबद्ध तरीके से क्षेत्र में अभियान चलाया गया। अभियान के दौरान Hazaribagh पुलिस व सीआरपीएफ बटालियन की कामयाबी मिली है।
23 मार्च 2022 को केरेडारी स्थित L&T company के बैचिंग प्लांट में कुछ अज्ञात अपराध कर्मियों ने फायरिंग की घटना को अंजाम दिया था। साथ ही वहां पे एक पर्चा छोड़ा गया था जिसमें लेवी की डिमांड की गई थी और लेवी की डिमांड के साथ साथ उन्होंने काम बंद करने की भी धमकी उस पर्चा के माध्यम से दी गई थी। कोई ललन जी नाम से उस समय में धमकी दी गई थी। तो ये घटना के पश्चात मैंने एक टीम का गठन किया। उस स्पेशल टीम में मैंने टास्किंग यही दिया था कि ये जेपीसी के नाम पे जो भी लोग लेवी मांग रहे हैं उनको पकड़ना है और उनके पास जो हथियार है उसको बरामद करना है। उसी क्रम में कल रात को मुझे एक गुप्त सूचना मिली जिसमें कुछ जेपीसी के लोग पुनः एकत्रित होकर के फिर उसी तरह की कोई घटना को अंजाम देने की कोशिश करेंगे, इस तरह की मेरे पास गुप्त सूचना आई। तो उसी के आलोक में फिर हम लोगों ने जो यहाँ पे सीआरपीएफ की 22 बटालियन है उनके 2IC साहब ब्रजेश कुमार साहब और हमारे डीएसपी सीसीआर आरिफ इकराम साहब, इनके नेतृत्व में एक टीम का गठन किया और उसमें हमारे लोकल पदाधिकारी शामिल थे। उस टीम द्वारा मनातू लाजीदाग के जंगल में जाकर के कुल 5 व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें जेपीसी का एक सब जोनल कमांडर हरेंद्र गंजू उर्फ नेताजी उर्फ ललन जी, यही है ललन जी है जिनके द्वारा ये पर्चा साटा गया था, उनको गिरफ्तार किया गया है। उनके पास से हम लोगों ने 303 का एक राइफल बरामद किया है। साथ ही area commander Ishwar Dayal Mahato, JPC का सदस्य भगीरथ महतो, भगीरथ महतो का ही बेटा ये ईश्वर दयाल महतो भी है। जेपीसी का अन्य 2 सदस्य बालेश्वर राम और रामकुमार महतो, इन 5 लोगों को पुलिस द्वारा कल गिरफ्तार किया गया। इन पांचों के पास अलग अलग 303 का एक राइफल, 2 315 का राइफल, एक देसी कट्टा, 10 जिंदा कारतूस 303 का, अन्य कई तरह के जिंदा कारतूस उनके पास बरामद हुए हैं। साथ ही लिक्विड जिलेटिन और डिटोनेटर जो कि एक एक्सप्लोजिव है, जो ये लोग आईडी या इस तरह के कामों में यूज़ करते हैं, वो भी हम लोगों ने इनके पास से बरामद किया है। साथ ही लेवी या रंगदारी मांगने के लिए जो पर्चा ये लोग इस्तेमाल करते हैं जेपीसी का, उसका भी बंच हम लोगों ने बरामद किया है। जिस पर्चे से इन्होंने धमकी दी गई थी L&T की बैचिंग प्लांट में, उस पर्चा को भी हम लोगों ने बरामद किया है। तो ये कनेक्शन भी एस्टेब्लिश हो जा रहा है कि ये सेम गैंग है जिन्होंने वहाँ पे फायरिंग की थी। तो मुझे लगता है हजारीबाग पुलिस के लिए एक बहुत अच्छी उपलब्धि है। सीआरपीएफ और जिला पुलिस का एक संयुक्त रूप से अभियान चला और पूरा जो जेपी।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।